ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको उत्पन्ना एकादशी के उपाय बता रहा हूँ। उत्पन्ना एकादशी के ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली हैं। दोस्तों, अगर आप ये उपाय एकादशी के दिन करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। आप सभी जानते हैं उत्पन्ना एकादशी का कितना महत्व है। इसी दिन एकादशी माता प्रकट हुई थी और भगवान विष्णु ने वरदान भी दिया था। जो व्यक्ति एकादशी के दिन भगवान शिव और भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, साथ ही ये उपाय करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी होंगी। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, पुत्र धन प्राप्ति के योग बनेंगे। प्रत्येक व्यक्ति को एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। स्वयं भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो व्यक्ति एकादशी का व्रत करते हैं उनके ऊपर उनकी सदाई कृपा बनी रहती है। साथ ही गौ माता का पूजन इस दिन जरूर करना चाहिए। सबसे पहला उपाय, एकादशी के दिन पीपल वृक्ष की पूजा। एकादशी के दिन जो व्यक्ति पीपल वृक्ष की पूजा करते हैं उनके ऊपर से पितृदोष दूर होता है, साथ ही शुभ योग बनने शुरू हो जाते हैं। पितरों का, देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अगर पितृदोष हो तो कई प्रकार की परेशानी आ जाती हैं। पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाएं, वहाँ चौमुखी दीपक जलाएं और पीपल वृक्ष की परिक्रमा करनी चाहिए। पुत्र धन की कामना के लिए और भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। भगवान शिव का अभिषेक करें, धतूरे का फल पुष्प भगवान को समर्पित करें, गुड़ और गाय का घी मिक्स करके भगवान शिव को जरूर समर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं और मनवांछित फल प्रदान करते हैं। व्यक्ति के जीवन में कितनी भी परेशानी आ रही हो वह दूर हो जाती हैं। पुत्र धन के योग बन जाते हैं, सफलता मिलती है, व्यापार में उन्नति मिलती है, हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन भगवान विष्णु को केले का फल चढ़ाएं, भगवान विष्णु के सामने दीपक जलाएं, हाथ में जल के संकल्प करें और भगवान के सामने तुलसी पत्र जरूर अर्पण करना चाहिए। एकादशी के दिन जो व्यक्ति भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, स्वयं माता लक्ष्मी उनके घर में प्रवेश कर जाती हैं। एकादशी के दिन जितना सामर्थ्य हो दान पुण्य करना चाहिए और गौ माता को मीठा खिला के जरूर आना चाहिए और एक वस्त्र उड़ा के गौ माता को जरूर आना चाहिए। शाम के समय तुलसी माता के सामने दीपक जलाएं, तुलसी माता की परिक्रमा करें, घर के मेन दरवाजे पर दीपक जलाएं, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु के सामने दीपक जलाएं, भगवान शिव के सामने दीपक जलाएं। एकादशी के दिन झूठ नहीं बोलना चाहिए, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए, घर में कोई भी तामसिक चीज़ नहीं बननी चाहिए। दोस्तों, एकादशी के दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो बहुत जल्दी लाभ मिलेगा। साथ ही कई राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, जिनका योग बहुत ही अच्छा है।
मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, मकर, कुंभ और मीन राशि, इन राशियों का योग ज़्यादातर इस दिन शुभ रहेगा। आने वाले समय में इन राशि वालों को नए साल में बड़ा लाभ मिलने वाला है। तो इस दिन गौ माता का पूजन आपको जरूर करना है सभी उपायों के साथ साथ में, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण गौ माता से विशेष प्रेम करते थे और वैसे भी सनातन धर्म के हिसाब से शास्त्रों में बताया गया है गौ माता की पूजा करने से सभी देवताओं की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है, स्वयं भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। तो एकादशी के दिन आपको ये उपाय जरूर करने हैं, आपको लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। एकादशी का व्रत आप इस दिन से प्रारंभ कर सकते हैं। व्रत की कथा श्रवण करते समय संकल्प जरूर आपको करना है और एक माला संतान गोपाल मंत्र, एक माला ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्, ये विष्णु गायत्री मंत्र है, इसका भी आप जाप कर सकते हैं। घर में हल्दी से स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में स्थिर रूप से निवास करती हैं। कर्म करने से भाग्य बदलता है। व्यक्ति अगर कर्म करता है तो भाग्य जरूर बदलेगा। कैसी भी परेशानी आए, कैसी भी परिस्थिति आए, आपको पूजन जरूर करना है। फिर देखना आप खुद कहेंगे कि वास्तव में भगवान की कृपा आपके ऊपर हुई है। तो विश्वास जरूर रखें, जहाँ विश्वास वहीं भगवान।